नारायण नारायण, सत्रह मार्च, आज का विषय, चिंता हमें भगवान से दूर हटाती है। सत्वगुण में भगवान होते हैं, अतः उसी मार्ग से हम जाएँ। भगवान हमारे भीतर आने के लिए सभी कर्म हम अच्छी तरह से करें। वैसा करने पर भी सभी कर्म भगवान को अर्पण करने की बुद्धि से करें। व्यवहार न छोड़ें, प्रयत्न भी कसकर करें, किंतु मन भगवान में कैसे लीन होगा इसकी ओर भी ध्यान दें। हम गृहस्थी की जितनी चिंता करते हैं, जितनी सावधानी बरतते हैं, उतनी सावधानी भगवान के लिए बरतेंगे तो भी बहुत कुछ सफलता संभव है। हम कितने पराधीन हैं यह तब समझता है जब हम बीमार होते हैं। तब हम ध्यान में रखें कि हमारे हाथ में कितनी सत्ता है, कितना अधिकार है। चिंता न करते हुए भी हम प्रयत्न नहीं कर पाते, ऐसी बात नहीं, उल्टे प्रयत्न तो दुगना करना चाहिए, किंतु परिणाम जो होंगे वह भगवान की इच्छा से होने वाले हैं और उसी में हमें संतोष करने को सीखना चाहिए। हम चिंता करते हैं, इसका कारण यह है कि हम अपने से अधिक दुखी आदमी की ओर देखते नहीं। एक व्यक्ति कहता है मुझे लोगों का कर्ज देने की चिंता है, दूसरा कहता है मुझे अपने पैसे वसूल करने की चिंता है, किंतु तीसरा कहता है मुझे अपने बाल बच्चों की चिंता है। किंतु चिंता के इस घोटाले में अपनी स्वयं की चिंता किसी को नहीं है। गत स्मृतियों के कारण और कल के भय से हम चिंता करते रहते हैं। यही चिंता हमें भगवान से हटाती है। कल की चिंता से आज की रोटी हमें स्वाददार नहीं लगती। इसके लिए क्या उपाय करें? इस पर एक ही रामबाण इलाज है और वह इलाज है चिंता करना छोड़ दें और जितना समय चिंता में व्यतीत होता है उतने समय तक नाम स्मरण करें। एक व्यक्ति ने मुझसे शिकायत की, क्या किया जाए, मेरा यह बेटा किसी की बात की चिंता ही नहीं करता, सिर्फ हँसी खेल मजाक में दिन गंवाता है, भविष्य में इसकी क्या हालत होगी। मैंने कहा, आपका कहना ब्याहतः सत्य लगता है, पर वास्तव में वह सत्य नहीं है। आपको आज तक चिंता करने से क्या उपलब्धि हुई? शारीरिक और मानसिक पीड़ा सही और भगवान को भूल गए, और क्या किया? फिर वही बात तुम अपने बेटे को क्यों सिखाते हो? वह कर्तव्य का पालन जरूर करे और मजे से रहे, और मैं तो उसे यही कहूँगा कि चिंता न करे। तुम जब तक गृहस्थी की चिंता करते हो तब तक भगवान की सेवा कर रहे हो, ऐसा कैसे कहे? जो हो रहा है होता रहे, जो नहीं होता है न हो। इस प्रकार की मन की अवस्था में जो दिन गुजार गुजारेगा वही चिंता से मुक्त होगा। जिसने भगवान को अपना बना लिया उसे चिंता नहीं। नारायण।